हेलो फ्रेंड, बात करते हैं आज के खेले गए फाइनल मैच के बारे में, जिसको इंग्लैंड ने आसानी से जीत लिया। इंग्लैंड जो 10-12 साल के बाद फिर से चैंपियन बना है, पाकिस्तान को रौंद कर ये चैंपियन बना, काफ़ी बुरी तरह हराया। बेन Stokes जो 15 बना कर नाबाद थे, नॉट आउट थे इन्होंने। पाकिस्तान पहले बैटिंग करके 137 ही बना पाया 20 ओवर में, टारगेट 138 का था, जो इंग्लैंड ने आसानी से 19 ओवर में ही कंप्लीट कर लिया। शाहीन शाह अफरीदी काफ़ी उदास दिख रहे, पूरा पाकिस्तान उदास दिख रहा है आज। इन्होंने टीवी तोड़ना ही है आज। शाहीन अफरीदी आज इंजर्ड हो गए दो ओवर फेंकने के बाद। ये देखो एलेक्स हेल्स आज सस्ते में आउट हो गए, शाहीन अफरीदी के आउट पर बॉल पर बोल्ड हो गए, आप देख सकते हो उनकी गिल्लियाँ उखड़ गई। लेकिन शाहीन शाह अफरीदी कुछ भी नहीं, उनके मेन हारने का रीज़न रिजवान का फॉर्म में ना होना। कभी ये दुनिया के बेस्ट टी ट्वेंटी बैट्समैन हुआ करते थे, नंबर एक टी ट्वेंटी बैट्समैन थे, बट इनको सूर्या ने पीछे कर दिया है। शाहीन शाह अफरीदी दो ओवर एक बॉल फेंक के डग आउट में वापस चले गए क्योंकि वो इंजर्ड हो चुके थे। काफ़ी सस्ते में रिजवान जो इनका ये टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप इनका नहीं था रिजवान का। इंग्लैंड न्यू चैंपियन फर्स्ट 2010 में केविन पीटरसन की कॉलिंगवुड की कैप्टनसी में, नाउ बटलर की कैप्टनसी में ये विश्व चैंपियन बने हैं। राशिद खान, राशिद को कौन भूल सकते हैं, काफ़ी अच्छी बॉलिंग की। स्कोर देखा जाए पाकिस्तान का एक सौ सैंतीस पे आठ, रिजवान पंद्रह, बाबर बत्तीस, मसूद अड़तीस, हाईएस्ट स्कोरर मसूद थे जो थर्टी एट रन बना के बनाए थे। शादाब खान बीस रन मारे, Stokes एक विकेट, सैम करन चार ओवर में बारह रन देकर तीन विकेट लिया। आदिल राशिद पहले ही बोला था कि काफ़ी खतरनाक साबित होने वाले हैं आदिल राशिद, चार ओवर में एक मेडन ओवर भी डाले, बाईस रन दिए और दो विकेट लिए। इंग्लैंड के लिए बटलर ने छब्बीस रन मारे, Stokes फिफ्टी बनाकर नॉट आउट थे, हैरी ब्रुक बीस रन मारे, मोइन उन्नीस रन तेरह बॉलों पे। एक तरफ से Stokes खड़े थे उनको, आफरीदी दो ओवर एक बॉल एक विकेट, हारिस रऊफ काफ़ी अच्छी बॉलिंग की, चार ओवर में तेरह तेईस रन देके दो विकेट लिए। वसीम काफ़ी महंगे साबित हुए। मैं ये पहले ही बोला था आपको, पाकिस्तान मेरी वीडियो में देख लेना, पाकिस्तान एक सौ फिफ्टी से ज़्यादा नहीं बनाएगा, वही हुआ दोस्तों। और सब भी।